नमस्कार, मैं प्रेरणा शर्मा think tank पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। ट्यूसडे को ईडी ने एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने नेशनल हेराल्ड के 10 दफ्तरों पर छापा मारा है। छापे मारे की जो कार्यवाही थी उसके लिए कांग्रेस के जो कार्यकर्ता थे उन्होंने विरोध किया। जब कार्यवाही चल रही थी तब बाहर प्रदर्शन हो रहे थे, विरोध हो रहे थे। अब वहीं पर किसी एक रिपोर्टर ने पूछ लिया कि आप क्यों विरोध कर रहे हैं, तो एक कांग्रेसी कार्यकर्ता का जो जवाब था उसी से आज की पूरी वीडियो शुरू होने वाली है। उसने बोला कि ये कोशिश हमारे नेताओं का मनोबल तोड़ने के लिए हो रही है। उसके बाद से उसके बाद से थोड़ा मन में एक ऐसे सवाल आते हैं कि ये बहुत ही धांसू पार्टी है जिसका मनोबल टूटा जा रहा है। भ्रष्टाचार करने के बाद भी यदि मनोबल बड़ा हो तो उसको तोड़ना बहुत ज़रूरी है। देश विरोधी गतिविधियों में समर्थन देना, संरक्षण देना, ये खाली गांधी परिवार के लिए नहीं है, लेकिन ऐसे लोग चाहे कोई भी हो, इनका मनोबल बड़ा हो तो इनका मनोबल तोड़ना बहुत ज़रूरी है। विपक्षी खेमे में हड़कंप मचा हुआ है, समझ में नहीं आ रहा है क्या करें क्या नहीं करें, और ये जो निराशा है, ये जो समस्या है, इसकी वजह क्या है। धीरे धीरे 2024 जैसे जैसे पास आ रहा है, यानी कि लोकसभा के चुनाव नज़दीक आ रहे हैं, उन्हें ये लग रहा है कि जो स्थिति देश में दिखाई दे रही है उसमें अगले लोकसभा चुनावों में बीजेपी का सत्ता में आना निश्चित है, 101%। अब बीजेपी बात इस बात की कर रही है, सीटें 303 हैं, इससे कितनी बढ़ेंगी, घटने की तो यहाँ सवाल ही पैदा नहीं होता। और जो सर्वे आप देखेंगे, जिस तरीके की रिपोर्ट्स आ रही हैं, फील्ड रिपोर्ट्स आ रही हैं, वो सभी इस ओर निशाना कर रही हैं। और सबसे बड़ा प्रमाण किसी भी सत्तारूढ़ दल के लिए ये हो सकता है उसकी स्थिति क्या है जनता के बीच में, उसका होता है विपक्षी खेमे में किस तरीके का माहौल बना हुआ है। अब कांग्रेस में आप देख लीजिए किस तरीके का माहौल है। विपक्ष यदि निराश है तो आप समझ लीजिए कि सत्ता में जो दल है उसकी स्थिति बहुत अच्छी है। यदि विपक्ष में बहुत ज़्यादा मनोबल है, ऊर्जा है, आत्मविश्वास है, तो समझ लीजिए सत्ता में जो पार्टी है उसकी स्थिति थोड़ी खस्ता है। तो इसका जो प्रमाण है, भारतीय जनता पार्टी की स्थिति क्या है, उसका सबसे बड़ा प्रमाण विपक्षी दलों का खेमा है। बीजेपी की डिक्शनरी में आराम का कोई शब्द ही नहीं है कि चुनाव जीत लिया शांत हो गए, काम कर रहे हैं शांत हो जाए। ऐसे ही विपक्ष के टाइम टेबल में काम करने का कोई टाइम नहीं है। उनके डिक्शनरी में केवल अपनी नेताओं की पर्सनल प्रतिष्ठा का चिंता है, उसके अलावा कुछ भी नहीं है। 2024 बहुत पास है, लेकिन 2024 से पहले ये 11 प्रदेश हैं, 11 प्रदेशों में विधानसभा के चुनाव हैं। इन 11 प्रदेशों में से 5 प्रदेशों में बीजेपी की सरकार ऑलरेडी है अपनी, और 2 में मिलीजुली सरकार है।
चार में विपक्षी दलों की सरकार है। तो ऐसी स्थिति में बीजेपी के लिए सात राज्यों में एंटी इनकम्बेंसी का मुकाबला करना है और वहीं विपक्ष को केवल चार राज्यों में मुकाबला करना है। और ये चार राज्य जो हैं उनका नाम है छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, तेलंगाना और मिजोरम। मिजोरम जो है नॉर्थ ईस्ट का प्रदेश है। उसके अलावा दो प्रदेश नॉर्थ ईस्ट के जिन्हें 2023 में चुनाव होना है, वो जो दो है वो है मेघालय और नागालैंड। अब जो 2022 में चुनाव होना है वो है गुजरात और हिमाचल प्रदेश में। उसके बाद मध्य प्रदेश, राजस्थान और इसके अलावा जो है तेलंगाना, त्रिपुरा, इन राज्यों में चुनाव होने हैं विधानसभा के। तो नॉर्थ ईस्ट के जितने भी राज्य हैं उनमें बीजेपी की एक तरीके से वेट हो रहा है कि पिछले आठ सालों में उसने जो कार्य किया है उसका जो उसका जो मूल्यांकन होगा, इवैल्यूएशन होगा, वो होना है। तो सात राज्यों में यदि ग्यारह में से सात राज्यों में बीजेपी की सरकार है तो विपक्ष के लिए ये बहुत अच्छा मौका होना चाहिए, उनके लिए ये सुनहरा अवसर होना चाहिए कि पार्टी पार्टी इनकम्बेंसी का राज्य में पाँच साल का सामना कर रही है और उसके अलावा विपक्ष में जहां इतनी बड़ी एंटी इनकम्बेंसी दिख रही हो, जहां अभी इस बात का फैसला होना है कि नॉर्थ ईस्ट में भाजपा अपना पैर पूरी तरह जमा पाएगी या नहीं जमा पाएगी। दूसरा, आठ साल की सेंट्रल गवर्नमेंट की एंटी इनकम्बेंसी, ऐसे माहौल में किसी भी विरोधी दल के लिए इससे अच्छा अवसर कोई नहीं हो सकता है। लेकिन इसके बावजूद भी विपक्षी खेमे में खलबली है, हड़कंप मचा हुआ है, उसकी वजह बहुत सारी हो सकती हैं। अब ऐसे में पहली बात आप देखिए, जो विपक्ष में होता है वो सत्तारूढ़ दल के खिलाफ आम लोगों की नाराजगी को अपना जरिया बनाता है, हवा देना चाहता है, बढ़ावा देना चाहता है। लेकिन यहाँ पर सवाल ये है कि नाराजगी भी होनी चाहिए। महंगाई एक ऐसा मुद्दा है जिसकी मार सब पे पड़ती है, महंगाई से कोई नहीं बच पाता और इस समय देश में महंगाई है ये भी हम सभी जानते हैं। महंगाई लगातार बढ़ रही है, इससे भी हम नहीं नकार सकते, उसका असर भी लोगों पे हो रहा है। इसके बावजूद भी लोग नाराज नहीं हैं, सरकार के खिलाफ खड़े नहीं हो रहे हैं, बिल्कुल तैयार नहीं हैं। विपक्ष की इससे बड़ी हार कोई और नहीं हो सकती है और सत्ता दल की इससे बड़ी सफलता कोई हो ही नहीं सकती है कि इतना सब कुछ होने के बाद भी महंगाई बढ़ा रहा है, आपके परेशानियों का परेशानियां बढ़ा रहा है, उनके पास कोई जस्टिफिकेशन नहीं है, देने में असमर्थ है, लेकिन फिर भी जो आम जनता है नाराज नहीं हो रही है। दूसरा खतरा इन्हें ये है, पहले ये इस बात से संतुष्ट थे भले ही सरकार हमारी ना हो पर सिस्टम हमारा हमारा है, लेकिन अब इन्हें इस बात का भी डर लग रहा है कि यदि 2024 चूक गए तो सात साल और भाजपा की सरकार, सात साल और उस सिस्टम को बदलने का समय बढ़ जाएगा, क्योंकि इकोसिस्टम जो था वो चेंज हो रहा है। अब इतने साल ये लड़े हैं मोदी से, बीजेपी से, भ्रष्टाचार के आरोप में अंदर गए हैं, परिवारवाद पार्टियाँ, वंशवाद पार्टियाँ भ्रष्टाचार के आरोप में, जो वंशवाद के खिलाफ जिस तरीके से माहौल बन रहा है देश में और भ्रष्टाचार के खिलाफ जिस तरीके से एक्टिव है बीजेपी, तो वो जो वो जो है वो निश्चित रूप से एक दोहरी मार है सारे विपक्षी खेमे के लिए, जिससे हड़कंप मचा हुआ है विपक्षी खेमे में। लेकिन बीजेपी के साथ ही साथ कुछ कमियाँ दिखाई दे रही हैं। बीजेपी भ्रष्टाचार के खिलाफ, आतंकवाद के खिलाफ बहुत प्रोएक्टिव ढंग से काम कर रही है। ये जो ईडी के छापे हैं, मुकदमे हैं, एफआईआर हैं, ये सब जो हो रहा है, चार्जशीट ये सब दिखाई दे रही है, ये सारी चीज़ें इस बात की ओर संकेत कर रहे हैं कि टॉप लीडरशिप ने ये तय कर लिया है, भ्रष्टाचार से समझौता नहीं करेंगे हम, जहाँ मिलेगा पता चलेगा, कार्रवाई होगी, किसी प्रकार की कोई ढील नहीं दी जाएगी। इसी प्रकार से आतंकवाद के खिलाफ जो एक निर्णायक लड़ाई है वो चल रही है, उसको और बेहतर बनाने के लिए, सुदृढ़ बनाने के लिए तैयारी चल रही है। लेकिन लेकिन जिस तरीके से लेफ्ट लिबरल बिरादरी आतंकवादी और देश विरोधी खेमों को, लोगों को, जैसे कि एकदम फ्रेश उदाहरण है पीएफआई की, पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया, देश में इस तरीके से सांप्रदायिक माहौल बिगाड़ने की जितनी कोशिश हो रही है, दंगा कराने की जो जो कोशिशें हो रही हैं, आतंकवाद बढ़ाने की जो कोशिशें हो रही हैं, उसके पीछे केवल पीएफआई का हाथ है। पीएफआई को कवर देने वाले, उसकी हरकतों पर ढक ढक्कन ढकने वाले, जस्टिफाई करने वाले ऐसे तत्वों के खिलाफ सरकार अभी तक कुछ नहीं कर पा रही है या अभी तक उसने करने की नीड नहीं समझी है। इसके अलावा एक तरफ ये पावर दिखती है, मजबूती दिखती है और ये इच्छा शक्ति दिखती है, राजनीतिक इच्छा शक्ति दिखती है कि किस तरीके से सीएए और एनआरसी, ये दो ऐसे मुद्दे हैं जिनको भाजपा ने बहुत शिद्दत के साथ बढ़ाया है। सीएए का जब कानून बढ़ा था तब संसद की बहस का माहौल यदि आपको याद हो तो उस समय लग रहा था कि सीए तुरंत लागू होने वाला है, लेकिन लगातार जो प्रोटेस्ट हुए 2019 के बाद सीएए को लागू करने की जो भी जितनी भी कोशिशें थी, जितनी भी तारीख थी, लगातार पोस्टपोन होती जा रही हैं, आगे बढ़ती जा रही हैं, मिलती जा रही हैं आगे आगे जाके। और इस बात की कोई पुष्टि नहीं है, कोई कंफर्मेशन नहीं है कि दरअसल ये लागू होगा या नहीं होगा या कब से लागू होगा, कोई डेट हमारे पास उपलब्ध नहीं है। ऐसे में मन में शंका आती है कि पार्टी या सरकार डर रही है, क्या उसको चिंता है जो दिल्ली के दंगे हुए सीएए का कानून पास होने के बाद वो इस आशंका में है कि यदि इसे लागू करने की कोशिश करी तो देश में सांप्रदायिक माहौल जो है वो काबू से बाहर हो जाएगा, आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगा। एनआरसी को शायद इसीलिए पोस्टपोन किया जा रहा है। ये ऐसे सवाल हैं जिनका जवाब बीजेपी के पास नहीं है।
ऐसे में जब विपक्ष कमजोर है, राष्ट्रवाद की भावना जो है चरम सीमा पे है, लोग सरकार का साथ हर अच्छे बुरे में देने के लिए भी तैयार हैं, तो ऐसी स्थिति में बीजेपी और उनकी सरकार ऐसे मुद्दे पर कदम पीछे खींच रही है या कदम बढ़ाने का साहस नहीं दिखा पा रही है, ये समझ से परे है। इसके बारे में कोई सामने आकर कुछ बताना नहीं चाहता, समझाना नहीं चाहता, इसके बारे में कोई किसी प्रकार का स्पष्टीकरण नहीं देना चाहता। क्यों ऐसा हो रहा है? एक चुप्पी साधे हुए है बीजेपी, एक खामोशी है उनके जहन में। उस खामोशी के कारण लोगों में धीरे-धीरे ये भावना पैदा हो रही है, ये आशंका पैदा हो रही है कि क्या सरकार इस कानून को लाएगी या नहीं लाएगी, या फिर एक, एक साइड करके रख दिया है ठंडे बस्ते में, इस कानून पर कुछ नहीं होने वाला है। ये ऐसे सवाल हैं जिन पर कोई जवाब नहीं आ रहा है सरकार की ओर से। दूसरी तरफ जो मुद्दा है लेफ्ट लिबरल बिरादरी का पीएमएलए कानून पर, prevention of money laundering act पर, इस कानून पर जो सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया है, उसके बाद से निराशा और गहरी हो गई है विपक्षी खेमे में। इसी के विपरीत उन्हें खुश होना चाहिए था, उन्हें ये लग रहा है कि ये उनके ऊपर हमला है, उन्हें खुश होना चाहिए कि भ्रष्टाचार के विरोध में एक ऐसा एक्ट है, कार्यवाही का कारगर कार्यवाही का रास्ता खुल गया है। लेकिन उनके अंदर निराशा है क्योंकि भ्रष्टाचार में तो खुद ही मिले हुए हैं। यही तो बात है, एक जो विपक्षी दल है इस फैसले को, सुप्रीम कोर्ट के फैसले को चुनौती देना चाहते हैं और पुनर्विचार याचिका दायर करेंगे। सवाल ये है कि भ्रष्टाचार के खिलाफ बने कानून को चुनौती क्यों देना चाहते हैं? ऐसा क्या डर है उनके जहन में? क्या है ऐसा? जानना बहुत जरूरी है। विपक्ष का अस्तित्व खतरे में पड़ गया है उस कानून के आने पर। एक जो दीवारें खड़ी करी थी भ्रष्टाचार की, उसकी नींव हिल रही है इस कानून के तहत। ये चिंता है उनके जहन में। और मुझे लगता नहीं है जिस तरीके से सरकार के बाद सिस्टम में बदलाव आ रहा है, भले ही धीरे-धीरे आ रहा है, ये कानून पर पुनः विचार होगा और ये कानून वापस लिया जाएगा। और इसी ये जो पूरा विपक्षी खेमे में जो हड़कंप मचा हुआ है, ये जो एक चिंता है, ये उसी का असर है कि अब आज की स्थिति में सारे एक एक करके पत्ते खुल रहे हैं, पर्दे हट रहे हैं। आप इमेजिन कीजिए, एक न्यूज़ चैनल है जो अपने आप को निष्पक्ष होने का दावा करता है, उसका एंकर एक आरोपी की जमानत देता है। एक फैक्ट चेकर जो फर्जी फैक्ट चेक करता है, जो सांप्रदायिक माहौल बिगाड़ने की कोशिश करता है, उसकी जमानत के लिए पैसा उस चैनल का एंकर दे दे, तो ऐसे में हम क्या सोचेंगे? उस चैनल से कौन अच्छी निष्पक्षता की उम्मीद कर सकता है? लेकिन दावा तो निष्पक्षता का ही है ना।
तो ऐसे लोगों के देश में कोई कमी नहीं है। तमाम ऐसे लोग हैं जो ऐसी हरकतें करते हैं, तत्वों का समर्थन करते हैं और साथ देते हैं। इन पर संकट का साथ है, इन्हें डर है, इसीलिए ये सारे एकजुट हो गए हैं। तमाम तरह के जितने भी जहरीले सांप थे, बिच्छू थे और नेवले थे, जितने भी थे, वो सब एक हो गए हैं। ये उस तरीके का माहौल बन रहा है, उस तरीके की एकता है और आने वाले समय में ये एकता और विशाल हो जाएगी। राष्ट्र विरोधी गतिविधियां और तेज होती दिखाई देंगी, क्योंकि उन्हें लगता है कि इसी से बीजेपी को रोका जा सकता है। उनको लगता है कि इसी से नया नैरेटिव बनाया जा सकता है, सरकार के खिलाफ एक नया एजेंडा चालू किया जा सकता है। ये राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हमेशा सफल होती थी ऐसी गतिविधियों में। अब इसका परसेंटेज बढ़ता जा रहा है। भारत दूसरे देशों से जो सवाल उठ रहे हैं उसके कड़े तरीके से जवाब दे रहा है। लेकिन आज के लिए बस इतना ही। आज की रिपोर्ट में बस इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी अगली रिपोर्ट के साथ। तब तक के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ Think Tank पर। नमस्कार।